हेलो एवरीवन, मैं कौन प्रजापति सिविल engineer एक बार फिर से स्वागत करता हूँ my YouTube channel CAMS engineer में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बताऊंगा एक बहुत ही शानदार house plan जिसकी साइज है पच्चीस इंटू पैंतीस। स्क्वायर फीट में अगर हम बात करें तो ये आठ सौ पचहत्तर स्क्वायर फीट का बैठता है और इसमें हम बनाने जो जा रहे हैं वो है तीन बेडरूम। तीन बेडरूम का हमारा ये आठ सौ पचहत्तर स्क्वायर फीट का प्लॉट रहेगा। और इसी के साथ में हमें मिलता है एक किचन जो कि सफिशिएंट साइज का किचन रहेगा अपना। और अब हमें एक मिल जाता है इसमें हॉल और इसी के साथ ही एक मिल जाता है हमें टॉयलेट। एक टॉयलेट हो जाएगा अपना, कॉमन टॉयलेट हो जाएगा ये। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम 25 इंटू पैंतीस की house planning. आप देख सकते हैं ये 25 इंटू पैंतीस का हमारा प्लान है। एक प्लॉट है जिसकी लंबाई 35 है और चौड़ाई 25 है, देख सकते हैं आप। दोस्तों ये हम लोड बियरिंग स्ट्रक्चर बना रहे हैं, इसलिए जो आउटर वाल रहेगी और इनर वाल रहेगी दोनों हम 9 इंच की लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने जो आउटर वाल है वो सारी आउटर वाल 9 इंच में क्रिएट की है। और ये हो जाएंगे हमारे दो रूम। और इन दोनों रूम की अगर लंबाई की बात करें तो लंबाई हमारे पास 11 फीट 3 इंच की लंबाई है इसकी, देख सकते हैं आप। और अगर हम इसकी चौड़ाई देखें तो चौड़ाई हमारे पास 9 फीट 4 इंच की चौड़ाई मिलती है हमें। सेम इसी प्रकार हम दूसरे रूम की बात करें तो इसकी भी चौड़ाई 8 फीट 7 इंच की चौड़ाई हमें मिल जाती है। बात करें इसकी लंबाई की तो लंबाई सेम है दूसरे रूम की तरह इसकी भी 11 फीट 3 इंच की रहेगी। और बेडरूम के बाद में अब हम बनाएंगे टॉयलेट। एक अच्छी खासी साइज़ का हम टॉयलेट यहाँ पे बनाएंगे जिसकी लंबाई 6 फीट रहेगी और चौड़ाई 4 फीट के लगभग रहेगी। ठीक है ना दोस्तों, तो ये हो जाता है हमारा टॉयलेट। जैसा कि देख सकते हैं आप, इसकी चौड़ाई 4 फीट है और लंबाई की बात करें तो लंबाई हो जाएगी इसकी 6 फीट, देख सकते हैं आप। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें। और इस रूम के जस्ट पास में हम डिजाइन करेंगे एक किचन। किचन की वाल 9 इंच की रहेगी, देख सकते हैं आप। ये रूम की बराबर की चौड़ाई के साइज की रहेगी। और इसी के साथ में किचन के अंदर बना लेंगे हम एक प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म की बात करें तो किचन के प्लेटफॉर्म की हाइट जो है 33 इंच की रहेगी और चौड़ाई इसकी 2 फीट की रहेगी। ठीक है ना दोस्तों। अब बनाएंगे इधर हम स्टेयर केस। स्टेयर केस की वाल हम 9 इंच की क्रिएट करेंगे, दोनों वाल 9 इंच की रहेगी। और जो स्टेयर केस रहेगा हमारा 3 फीट चौड़ा रहेगा और इसकी जो ट्रेड है वो 10 इंच का रहेगा। Riser according to building height के हिसाब से रहेगा। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा स्टेयर केस। जैसा कि आप देख सकते हैं यू शेप में चढ़ के आएगा हमारा स्टेयर केस, देख सकते हैं आप। 3 फीट चौड़ा, 6 फीट टोटल चौड़ाई रहेगी हमारी स्टेयर केस की। और एक रूम हमारे बाहर की साइड रहेगा जिसकी चौड़ाई 9 फीट रहेगी और लंबाई अगर बात करें तो लंबाई रहेगी हमारे 9 फीट 4 इंच की, देख सकते हैं आप। इस रूम को हम एज ए ड्राइंग रूम भी रख सकते हैं।
और दोस्तों इसी के साथ ही हमें एक मिल जाता है इसमें बड़ा सा हॉल, जिसकी लंबाई की बात करें तो 16 फीट 10 इंच की रहेगी और चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई तेरह फीट चार इंच की रहेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें एक बड़ा सा हॉल मिल जाता है, साथ में आगे में इसको पोर्च मिलेगा, आपको पोर्च मिलता है इसके आगे। और दोस्तों बात करें अपन इसकी पोर्च की लंबाई और चौड़ाई की, तो चौड़ाई में हमारा पोर्च चार फीट आठ इंच का मिलता है हमें, और लंबाई जो है हॉल के बराबर इसकी, हॉल की जो चौड़ाई है वही इसकी लंबाई है। और दोस्तों अब कर लेते हैं इन सब का नामकरण। ये हमारा बेडरूम नंबर वन हो जाएगा दोस्तों, देख सकते हैं आप, ये हमारा वन एक नंबर का बेडरूम, और ये हो जाएगा हमारा दूसरा नंबर का बेडरूम, और ये है तीसरे नंबर का बेडरूम। तीसरे नंबर के बेडरूम को हम ड्राइंग रूम के रूप में भी काम में ले सकते हैं, देख सकते हैं आप। और इन दोनों बेडरूम के बीच में हमारा रहेगा एक कॉमन टॉयलेट। ये है हमारा कॉमन टॉयलेट, छः फीट लंबाई है इसकी, चार फीट चौड़ाई है, देख सकते हैं आप। और ये है हमारी किचन। किचन के प्लेटफॉर्म की हाइट रहेगी हमारी तैंतीस इंच। ये हमारी स्टेयरकेस हो जाएगा। स्टेयरकेस की चौड़ाई छः फीट है, ट्रेड दस इंच का रहेगा अपना। और ये हो जाएगा हमारा हॉल। ये हमारा हॉल, हॉल इसमें बढ़ा दिया गया है, पंद्रह फीट दस इंच इसकी चौड़ाई लंबाई है, और चौड़ाई की बात करें तो तेरह फीट चार इंच की रहेगी। ये हमारा पोर्च एरिया हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लान है जो कि आप देख रहे हैं दोस्तों। ये बहुत शानदार प्लान है, और अगर ये प्लान आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद।